तो भाई मोदी जी ने article 370 movie को प्रमोट तो कर दिया, लेकिन मेरे हिसाब से शायद उन्होंने मूवी देखी नहीं थी, क्योंकि अगर वो मूवी देख लेते तो इसको कतई भी प्रमोट ना करते। इनफैक्ट रिलीज होने से पहले इसके ऊपर बैन और लगा के रख देते। अब ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, इसको जानने के लिए रुको जरा, सबर करो। सो रिसेंटली मैंने देखी article 370 movie और इस मूवी में हर वो चीज है जो कि एक फिल्म को अच्छा बना सकती है आज के रेट में। जैसे कि नेहरू को भर भर के ब्लेम दे रखा है, उसके बाद article 370 के बारे में तो बात करी है, साथ ही में कश्मीर के अंदर कैसे टेररिस्ट खुलेआम घूम रहे हैं इसके बारे में बात करी है, और कश्मीर का हर बच्चा बच्चा किस तरीके से एक स्टोन पेल्टर बन चुका है यह भी बता रखा है। इनफैक्ट सबसे बड़ी चीज Amit Shah और स्वयं Narendra Modi ji को भी दिखाया हुआ है। लेकिन इन सब चीजों के बावजूद भी बीजेपी और बीजेपी के फ्रेंड्स इस मूवी को प्रमोट क्यों नहीं कर रहे हैं, इस सवाल का जवाब आगे चल के आपको दूंगा। लेकिन उससे पहले जरा एक बार बात कर लेते हैं कि आखिरकार मूवी कैसी है और क्या आपको ये मूवी देखनी चाहिए या फिर नहीं देखनी चाहिए। क्या ये मूवी एक रियल हिस्ट्री बताती है या फिर एक प्रोपेगेंडा चलाती है। अभी सबसे पहले शुरुआत करना चाहूंगा मूवी की जो स्टोरी है, article 370 एब्रोगेशन की बैक स्टोरी यहां पर दिखाई गई है और कैसे एक बिल्डअप यहां पर क्रिएट हुआ पिछले दो तीन सालों के अंदर, और फिर उन सब चीजों ने लीड किया article 370 के एब्रोगेशन को। इसके अलावा ये जो पूरी मूवी है इसको अलग-अलग चैप्टर्स में बांटा हुआ है, क्योंकि काफी ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड चीजें समझाने की यहां पर कोशिश करी हुई है और मेरे हिसाब से एक अच्छा काम है कि चैप्टर्स में बांट के दिखाया गया है। यामी गौतम को यहां पर एक इंटेलिजेंस का ऑफिसर दिखाया है जो कि कश्मीर में पोस्टेड है और वो काफी ज्यादा खूंखार, काफी ज्यादा होनहार टाइप की यहां पर ऑफिसर हैं, मतलब काफी ज्यादा स्किल्ड यहां पर ऑफिसर हैं। इनफैक्ट उनकी बैक स्टोरी भी यहां पर दिखाई गई है कि उनके फादर जो थे वो एक कॉमनर थे कश्मीर के अंदर, जिनको कि एक कॉन्स्पिरेसी में मार दिया गया और उसके बाद उनकी मृत्यु को एक सुसाइड यहां पर दिखा दिया गया। और इसी को लेकर के यामी गौतम जो है काफी ज्यादा गुस्से में है, काफी ज्यादा जोश में है, मतलब एकदम वो बदला लेना चाहती हैं कश्मीर के उन लोगों से जो कि कश्मीर की हालत को खराब करके बैठे हैं। इनफैक्ट यामी गौतम फिल्म के शुरुआत में ही एक बहुत बड़े टेररिस्ट को भी पकड़ लेती हैं, मार ही देती हैं उस टेररिस्ट को, लेकिन उसके बावजूद भी यामी गौतम के कैरेक्टर को ट्रांसफर कर दिया जाता है just because of the corrupt bureaucracy of Jammu and Kashmir. अब उनको यहां से ट्रांसफर तो कर दिया जाता है, लेकिन उनकी वापसी होती है कश्मीर के अंदर एज अ एनआईए ऑफिसर, क्योंकि ट्रांसफर होने के कुछ ही समय बाद उनको एनआईए का ऑफर दिया जाता है देश की सरकार द्वारा, और अब वो एनआईए में जाकर के कश्मीर में बैठ करके सरकार की हेल्प करती है article 370 को एब्रोगेट करने के लिए। अब इसी सब के बीच में article 370 और कश्मीर की हिस्ट्री को भी यहां पर दिखाया हुआ है, लेकिन मेरे हिसाब से अगर आप मेरी मानो तो इस फिल्म को आप फिल्म की तरह देखो, किसी भी एजुकेशनल वीडियो की तरह मत देखो। हिस्ट्री अगर जाननी ही है तो बुक्स पढ़ो या फिर ऑडियो बुक सुनो Kukufm पर। article 370 पर एक ऑडियो बुक है Kukufm पर, जिसमें आपको पता चलेगा कि कब, क्यों, क्या और कैसे हुआ। Kukufm एक बहुत ही बेहतरीन ऑडियो लर्निंग प्लेटफॉर्म है जहां पर आप दस हजार से भी ज्यादा ऑडियो शोज को एक्सेस कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात यहां पर यह कि आपको 50% ऑफ मिलेगा फॉर फ़र्स्ट मंथ, यानी कि फ़र्स्ट मंथ आपको पे करने होंगे नाइनटी नाइन रुपीज की जगह सिर्फ फोर्टी नाइन अगर आप मेरा कूपन कोड PSH50 use करते हैं तो, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। So coming back to the film का रिव्यू, स्टोरी बहुत ज्यादा अच्छी है, यामी गौतम की एक्टिंग बहुत ज्यादा अच्छी है, म्यूजिक बहुत ज्यादा अच्छा है, सिनेमेटोग्राफी जो होती है स्पेशली कश्मीर के जो शॉट्स लिए गए हैं अलग अलग, वो तो बहुत ही ज्यादा सुंदर है। इनफैक्ट जिस बंदे ने Amit Shah का कैरेक्टर यहां पर निभाया है, जिसका कि नाम चेंज यहां पर किया गया है, वो भी बहुत ज्यादा उनकी अच्छी एक्टिंग है। और Narendra Modi की एक्टिंग, यानी कि अरुण गोविल यहां पर Narendra Modi बने, उनकी भी एक्टिंग बहुत ज्यादा डिसेंट है। फालतू में मिमिक्री करने की कोशिश नहीं करी गई है, काफी नेचुरल इसको अपने आप में रखा गया है। अब जब इतनी सारी चीजें अच्छी है तो आखिरकार बुरा क्या और क्यों आखिरकार इस फिल्म को बीजेपी, आईटी सेलिया या फिर गोदी मीडिया के लोग प्रमोट नहीं करके दे रहे, वो भी फर्स्ट डे फर्स्ट शो से। इसका सबसे पहला रीजन ये है कि ये मूवी काफी ज्यादा टेक्निकलिटीज के बारे में, लीगैलिटीज के बारे में बात करती है article 370 के एब्रोगेशन के। मतलब article 370 तो है, लेकिन इसको किस तरीके से हटाया जाए, कौन सी क्लॉज को इस्तेमाल किया जाए, किस तरीके से इसको एक लीगल स्टैंडिंग दी जाए, इसके बारे में बहुत ज्यादा एम्फसाइज किया गया है। और डेफिनेटली ये चीज जो है ये आईटी सेल के लोगों को या फिर जो व्हाट्सएप के ऊपर डिपेंड करते हैं हिस्ट्री पढ़ने के लिए, उनको कभी भी समझ नहीं आने वाली। इनफैक्ट वो लोग यहां पर आपको उबासियां मारते हुए नजर आएंगे, उन लोगों को बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं आएगा, उनको सिर्फ चाहिए मार धाड़, मुसलमानों को गाली देना, पाकिस्तानों को गाली देना, इसके अलावा उनका दिमाग कहीं और चलता नहीं है। इसके अलावा दूसरा ऐसा रीजन जो इसको प्रमोट नहीं किया जा रहा वो ये है कि यामी गौतम का जो कि मेन ऑफिसर इसमें दिखाई गए एनआईए की, उनको जो असिस्ट करता है, मतलब उनका जो सेकंड ऑफिसर दिखाया गया है वो एक मुस्लिम कैरेक्टर दिखाया गया है और उसको एक काफी गुड लाइट में यहां पर दिखाया गया। और ये चीज <laughs> ये हमारे प्रोपेगेंडा में भैया फिट नहीं बैठती, इसलिए हम इसको प्रमोट नहीं करेंगे। लेकिन तीसरा रीजन जो मैं आपको बताऊंगा वो सबसे बड़ा रीजन है, और इसी पॉइंट से मैंने इस वीडियो की भी शुरुआत करी थी कि मोदी जी ने प्रमोट तो कर दी शुरुआत में, लेकिन शायद उन्होंने फिल्म नहीं देखी। तीसरा रीजन यहां पर यह है कि इसमें Amit Shah का जो कैरेक्टर है उसको Narendra Modi के कैरेक्टर से ज्यादा बड़ा हीरो यहां पर दिखा रखा है। अब देखो यार, आपको अच्छे तरीके से पता है मोदी जी शायद आपको बहुत अच्छे या फिर आपको भगवान लगते होंगे, लेकिन आप ये बात फिर भी अग्री करोगे कि मोदी जी अपने से ज्यादा बड़ा किसी को कभी भी नहीं देख सकते हैं। जहां पर भी उनसे ज्यादा बड़ा परसेप्शन किसी का बन रहा हो, दो सेकंड में मोदी जी इनसिक्योर हो जाते हैं। और भाई यहां पर तो पूरा का पूरा पार्लियामेंट सेशन दिखा रखा है, साफ साफ दिखा रखा है कि किस तरीके से Amit Shah ने article 370 एब्रोगेशन कराया, जहां पर मेजोरिटी भी नहीं थी भारतीय जनता पार्टी की, वहां पर भी इस बिल को पास कराया गया था, वो भी Amit Shah के द्वारा। मतलब पूरी तरीके से फिल्म जो है Narendra Modi को एक बड़ा हीरो नहीं दिखाती, बल्कि Amit Shah को एक बहुत बड़ा हीरो दिखाती है। और मुझे लगता है कि ये शायद सबसे बड़ी वजह है जो इस फिल्म को बहुत बड़े लेवल पे इस टाइम पे प्रमोट ही नहीं किया जा रहा। हाँ, हो सकता है आने वाले टाइम में वर्ड ऑफ माउथ की वजह से और पब्लिक रिएक्शन को देखकर बीजेपी और उनके फ्रेंड्स इस फिल्म को प्रमोट करने का काम करें, लेकिन सच मानो दिल से कोई नहीं चाहेगा प्रमोट करना। वैसे पहले दिन की कलेक्शन भी यहां पर सामने आ चुकी है और पहले दिन की कलेक्शन है पांच करोड़ से छह करोड़ के बीच में। अब ये कलेक्शन बहुत ज्यादा बड़ी नहीं है, सीइंग द फैक्ट कि Narendra Modi ने खुद इस फिल्म को प्रमोट किया था अपने एक भाषण के अंदर। भाई मोदी जी हैं, उनके इतने सारे फॉलोअर्स हैं, 35 करोड़ से ज्यादा उनके वोटर्स हैं, मोदी जी ने कहा था तो कम से कम 35 करोड़ लोगों को तो देखनी चाहिए थी ना, लेकिन सिर्फ 5 करोड़ कमाया पहले दिन। भाई इससे साफ साफ समझ में आता है कि इंटरनेट पे बैठ के मोदी मोदी करने वाले तो बहुत सारे लोग हैं, लेकिन जब मोदी जी कुछ करने के लिए कहते हैं तो रियलिटी में कितने लोग कन्वर्ट होते हैं ये साफ साफ दिखाई देता है। ऑल्सो स्क्रिप्ट के अंदर कुछ ऐसी बातें भी हैं जो कि प्रोपेगेंडा में फिट नहीं बैठती हैं, हमारे को पसंद नहीं आई। जैसे कि एक जगह कहा गया कि डिमोनेटाइजेशन के बाद भी टेरर फंडिंग जो है वो चालू रही। इनफैक्ट 2018 के आसपास टेरर फंडिंग जो है काफी ज्यादा बढ़ गई थी, मतलब डिमोनेटाइजेशन के बाद भी टेरर फंडिंग काफी ज्यादा पीक पर थी, ये चीज दिखाया गया फिल्म के अंदर। ऑल्सो महबूबा मुफ्ती का एक एंगल दिखाया हुआ है कि किस तरीके से पीएम ने महबूबा मुफ्ती की पार्टी को सपोर्ट दे रखी थी और उनको सीएम बना रखा था, और महबूबा मुफ्ती को तो यहां पर बैड लाइट में दिखाया ही गया, तो ये वाला फैक्ट की वजह से भी इस फिल्म को प्रमोट नहीं किया जा रहा। फिल्म का फर्स्ट हाफ जो है वो थोड़ा सा आपको स्लो लगेगा, हालांकि शुरुआत में काफी ज्यादा एक्शन पैक्ड यहां पर दिखाया गया, लेकिन उसके बाद थोड़ी सी स्लोनेस आ जाती है पूरी फिल्म के अंदर। लेकिन सेकंड हाफ ये इस फिल्म का सबसे बड़ा हाईलाइट है, क्योंकि एक्शन तो है ही है, लेकिन एक्शन से ज्यादा जो पॉलिटिकल ड्रामा इसके अंदर दिखाया गया है, राज्यसभा के अंदर की स्पीचेस दिखाई गई हैं, Amit Shah का एक कैरेक्टर बना करके दिखाया गया है, वो काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग आपको देखने में लगेगा और वही फिल्म की सबसे बड़ी हाईलाइट हाई पॉइंट भी है। इनफैक्ट मैंने एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज यहां पर नोटिस करी कि फिल्म में जब भी Narendra Modi का जो कैरेक्टर निभा रहे थे अरुण गोविल, वो जब सामने आए तो ऑडियंस इतनी ताली नहीं बजा रही थी, इनफैक्ट कोई रिएक्शन नहीं निकल कर आ रहा था। लेकिन Amit Shah का जो कैरेक्टर है, जो Amit Shah बने हैं, जब वो स्क्रीन पे आते थे, वो कोई भी छोटी मोटी बात बोलते थे तो एकदम से लोग खुश हो जाते थे, तालियां बजाने लग जाते थे, भारत माता की जय करने लग जाते थे। मतलब ऑडियंस के अंदर एंथुजियाज्म जो था वो Amit Shah को लेकर ज्यादा था, और इसी को लेकर इनसिक्योरिटी भी जो है वो काफी ज्यादा बढ़ रही होगी अंदर ही अंदर। लेकिन यार इस सब के बीच में मेकर्स की क्या गलती है, मतलब मोदी जी मेकर्स ने ऐसा क्या गलत किया था? मेकर्स की उम्मीद पे आपने पूरी तरीके से पानी फेर दिया, पहले दिन फिल्म को प्रमोट कर दिया, उसके बाद से अब इसका नाम भी नहीं लेके दे रहे। खैर मेरे हिसाब से आपको इस फिल्म को जरूर देखना चाहिए। मेरे हिसाब से इस फिल्म को मैं 5 में से 4 स्टार्स दूंगा, क्योंकि फिल्म के तौर पे अगर देखा जाए तो ये काफी वेल मेड फिल्म है। म्यूजिक अगर खासतौर से बात करा जाए तो काफी डिफरेंट तरीके से म्यूजिक दिया हुआ है। इनफैक्ट ये भी मैं बताना चाहूंगा कि ये एक मासी मूवी नहीं है, मासिस के लिए नहीं है, ये थोड़ी सी क्लास वाली मूवी रहेगी, थोड़ी सी इंटेलेक्चुअल लोगों वाली मूवी रहेगी। मतलब अगर आप सड़क पे घूमते हुए गला फाड़ रहे हो, सिर्फ नारेबाजियां कर रहे हो बेकार में बीजेपी को प्रमोट करने के लिए, तो जरूरी नहीं है ये फिल्म आपको पसंद आए। लेकिन हाँ, ये फिल्म अच्छी फिल्म है और मेरा रिकमेंडेशन तो यही कहता है कि जाकर इस फिल्म को जरूर देख कर आओ। अब अगर आपने फिल्म देख ली है तो आपका क्या रिएक्शन है नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताओ, और अगर नहीं देखी है तो क्या देखने जाओगे या नहीं जाओगे ये भी मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना। याद दिलाना चाहूंगा कि अगर आप Kukufm डाउनलोड करते हो तो पहले महीने आपको 50% ऑफ मिलेगा, 99 की जगह 49 रुपीज पे करने होंगे अगर आप लोग मेरे दिए हुए डिस्क्रिप्शन के लिंक से जाओगे। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, मुलाकात होगी आप सब लोगों से इस चैनल के अगले वीडियो में।